नमस्कार दोस्तों मैं नाम नोशकुमारे गौर कम्मिटर ग्यान में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगा नोटपैड तो नोटपैड का ये मेरा विडियो आप देख लेते हैं दोस्तों तो कहीं भी कोई भी आपसे नोटपैड से कोई भी कोश्चन करते हैं तो उसका 100% सियूर आप जबाब दे सकते हैं ये मुझे पर भरोसा रखिए तो नोटपैड के सारा अंसर और कोश्चन उसका साथ प्लेट क्लेमिय में करके दिखांगा तो चलिए शूरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहला कॉश्चन है नोटपैड में अंटैटल नोटपैड जिस पर लिखा हुआ रहता है उससे क्या कहते हैं तो नोटपैड के हम लोग ओपन कर लेते हैं तो नोटपैड के हम लोग ओपन कर लिए कोश्चन लिखा हुआ है ना यहां पर पर देख्याएं टैटल नोटपैड इसको हम लोग बोलते हैं टैटल बार और आपको लिखा हुआ है तो सब्ट्रेक्शन गुना के चीन को क्या बोलता है, अब आपको बताता है, एहाँ पर, इसको सब्सक्राइब के चीन की क्या रहता है? कांट्रोल बटन बोलेंगे तीनों को क्या काम है इसको आप ऐसे नीचे डेक्स्टर पर भी इमने टाक्स बार पर भी इसको रख सकते हैं और इससे बड़ा चोटा उन्हों कर सकते हैं और यहां पर क्लिक की जाएगा क्या हो जाएगा आपको next question आते हैं नोटपन में default name क्या होता है तो default name क्या होता है? और मैं save, इसको मैं save कर दता हूँ desktop पर, ठीक ना, तो अब आपको, देखी मैं जैसी computer को नाम पर save कर दूँगा, तो देखिएगा यह उसको परोला नाम यह चेन हो जाएगा, ठीक ना, तो इसको बोलते है, default name यही होता है, जब save कीजिएगा तो यह नाम आपको हड जाएगा, ठीक ना, notepad में कितनी menu होते हैं, तो notepad में कितनी menu होते हैं, इसको बोलते हैं, menu, menu बार तो एक, दू, तीन, चार, पांच menu होते हैं, next question, notepad में नीचे वले पट्टी को क्या कहते हैं, इसको क्या बोलते हैं, एस्टेडस बार, तो नीचे वले पट्टी कहा पर होता है, द अब आते हैं, नोट पैड में, अश्टेडस बार को सोन रिट कर सकते है, तहां कर सकते है, इसका result होगा 2 में, तो कैसे, देखियेगा, ये नीचे जो है, इसका सोन रिट कर सकते हैं, यहां से व्यू के मेन्यु में से, यहां पर किलिक किजएगा, तो हड जाएगा, टिक यही आपको hide करने के लिए option होता है खीक है ना notepad में new का circuit की क्या होता है न्यू का circuit की क्या होता है control N, new से क्या करते है जब कोई आप यहाँ लिखते हैं इसको अफ्षील हो जाता है भर जाता है तो नया पेज ले सकते हैं तो नया पेज लेने के लिए इस पर जाएगा और पर जैसे आप लिए बो हाँ.. Wirtschaft करणार हाँ.. अगर पर बिशा प्राव्डकिन चाहते हैं.. हिर नहीं की जीएगा इस पर click की ज़ागा तो बीना शेव की डालर कि बॉक्स खुल जाईगा थाâte दिन लिखिए इसको शेव कर लेते हैं तो मैंने click किया तो यह क्लिक हो कि आपको आपको डॉंट सेप पर क्लिकेए तो बीने शेप करें आपको वापस चीखें आप एक नया पेज आ गया ठीक है आप यहां पड़ियाते हैं नोटपैड में open का shortcut की क्या होता है तोCtrl O होता है तो यहाँ पर देखिए open का shortcut की Ctrl O Ctrl O से क्या होता है आप जो भी save किये हो से आप उसको निकाल सकते हैं तो कैसे फाइल में जाएंगे open में जाएंगे Ctrl O भी कर सकते हैं computer क नाम से मैंने save किया था आज ही means स्कूपिन कर सकती इस तरह से ठीक ना नोट पैड में सेब का सॉटकॉट की किया होता है तो कंट्रोल एस होता है कि यहां पर भी कंट्रोल एस किजिएगा तो सेब हो जाएगा ठीकिन तक कैसे सेब करते हैं सबसे पहले हम लोग इतना न्यूप पेज ले लेते हैं और न्यूपेज लेने के बात हैं आपको कुछ टाइप किए हमको सेब करना होगा तो कंट्रोल एस करेंगे यहां पर एक डा डी में ठीक है डी में आप ऐसेफ के जिए अपको सफ करना तो ma sin कर रहे हैं आपको सेफ कर रहेंगा यहाँ अपने था अनाम धersonal रही जोलिक सब्सक्राइब क्या के गाओ तूर आ प्लस हो धोलेजारे ह 예साथ हो घृड्ड Ti सेबध कोप करेंगे आप देखिए, दो ऑप्षन है, जो इसको इसको ऐसको फाईल को डुप्लिकेट करना है या उपरवाला का नाम करना है, लोकेशन लोकेशन ते जगह जैसे कि मैं आपको बता रहूँ, सेबध पर मैंने क्लिक किया, अगर आप सेबध क्लिक करते हैं तो कुछ ही नहीं आपको डेलक खुलेगा ठीक ना अगर असका नाम और लोकेशन और मल्टिपल कोपी मतलब इसका निकालना चाते हैं तो अब इसको सेब आज कोपी करेंगे, तो कैसे करेंगे, सेब आज पर जाएंगे, सबसे फाइल मनोज के जगा पर कोई और नाम लिग द अब आते हैं, नोट पैड में, एक और अप्शन, नोट पैड में पेस सेट अप का आप्शन किस मेनू में होता है, तो फाइल मेनू होता है, पेस सेट अप का अप्शन होता है, तो फाइल मेनू पेस सेट अप का अप्शन होता है, तो पेस सेट अप करते हैं, इस पर हम क्ल इसको portrait बोलते हैं और landscape कर दिएगा तो आपको page ऐसा हो जाएगा rotate ठीक ना अब यहाँ पर देखें टॉप इसको left left side को बोलते हैं तो left में कितना छोड़ के आप लिखना चाहते हैं तो देखें यहाँ पर हम जैसे 0 करेंगे तो इतना आपको page में 60 हो लिख कर आएगा ठीक ना इसको हम कर दते हैं 0.5 यानिका आधा इंचे 0.5 तो आधा इंचे छोड़ के लिखेंगा और right इसको बोलते हैं आधा इंचे छोड़ के लिखेंगा तो इसको भी हम 0.5 यानिका आधा इंच इस तरह है और top में हम लोग एक इंचे छोड़ेंगा अगर दो इंचे छोड़ देजिएगा तो देखें ज्यादी नीचे आगिया तो दो इंचे उपर आपको blank आ जाएगा उसके बाद आपको इसको भी हम लोग आधा इंच छोड़ते हैं नीचे बाटम में भी आधा इंच इससे क्या होगा कि लेफ्ट में आधा इंच राइट में आधा इंच और top और नीचे बाटम एक इंच आपको छोड़के प्रिंट होगा और header footer भी नहीं दिए ठीक है तो उसको क्लिक करेंग यह आपको क्लोज हो जागा देखिए इसको क्लिक करेंगे तो देखिए आपको हट गया फिर इसको open कर लेते हैं notepad को next चलते है next हम लोग option क्या है यह देखना है देखिए next question है notepad में file extension name क्या होता है तो .txt होता है तो file extension name क्या होता है जैसे आप save करते हैं दोस्तो तो यहाँ पर आपको देखिए यह आपको file extension name है और और कैसे check कर सकते हैं देखिए notepad का file इस पर right click किजिएगा प्रोपर्टिव देखिएगा तो यहाँ पर आप देखिएगा देखिएगा जो नाम लिखर रहेगा आपका नाम जो save किजिएगा पर देखिए .xt .xt के नाम से आपको इसी को गोलते है file extension name ठीक ना notepad में undo का shortcut क्या होता है तो ctrl ctrl plus z होता है ठीक ना तब इसका उप्यो किसलिए करते हैं तो देखिए कि यहाँ पर इसका है यहाँ पर इसका है यहसे मानिकि कि हम यहाँ पर इक computer लिख लिए और हमको चाहते कि गलती हो गया यहाँ से जाकिए undo कर देए आपको हड जाएगा इसी लिए इसको इसको notepad में shortcut की क्या होता है तो notepad में shortcut की होता है ctrl x ctrl x ctrl x से क्या होता है इसको आपको हम बता रहे हैं देखिएगा यहाँ पर देखिएगा अगर हमको computer को नीचे लाना है तो इसको ऐसे का करेंगे select करेंगे इसको का करेंगे cut करेंगे cut कर दिये control x से और उसके बाद यहां cursor पर नीचे आएंगे और फिर control भी कर देगे तो cut का किसलिए काम होता है अगर उपर से कोई cut करके नीचे लाना चाहता है या आधर जगह लाना चाहता है तो आपको cut का उप्योग करते है next अब देखिए notepad में copy का shortcut की क्या होता है तो CTRL plus C, C मतलब copy, copy का है कि लिख करेंगे अगर computer आपको दूगों तिन गों लिखना है तिया select करेंगे और इसको copy कर लेंगे कोई करके कहीं भी आपको paste करते है जहां पर करसर हैगा Ctrl V मारिएगा तो paste हो जाएगा यानि copy करके पेस्ट किया जाता है तो paste का shortcut की क्या होता है CTRL plus V यह बहुत imported है X यानि कि cut copy paste बहुत होता है बहुत होता है दिनों भर आफकान की जागे तो cut copy paste है पेस्ट मतलब किया जैसे ज्यान को चाहिए एक और यहां से का किजिए copy कर लिजिए Ctrl C कर लिजिए जहां रखना चाहते है इसके नीचे रखना चाहते है तो Ctrl V कर दिजिए ति आपको duplicate बन देखना है Ctrl F से क्या था आप फाइंड कर सकते है धून सकते है खोष सकते है, कैसे Ctrl F पर किलिक कर दिजिए ठीक ना Ctrl F Ctrl F Ctrl F पर मैंने क्लिक किये एक हासा Ctrl F किलिक कि किजिएगा यहां पर दो अप्शन है आप किसको फाइंड करना चाहते है कम्प्युटर को तर आप लिखे देंगे जैसे अगर यह प्रांड नहीं कर पाए geen तो आप में klick히 देवाई तो नहीं लीखियेगा आपको तो अपसे पहले उत दोटाएका आंब मैं अब rubber को भीर को देखे, up में कर दी हैं, आपको आ गया, ठीक ना, तीस तरह से आप ढूंड सकते हैं, find वर क्या था, खोजना, ढूंडना, अगर up, down इसे करके आप ढूंड सकते हैं, पूरा लेटर भी लिख के, find बेंड क्लिक करके आप इसको ढूंड सकते हैं, ठीक दोस्तों, अगला find next, find मे एसे करके पीछे जाएगा, अब आगला अपसर क्या है, replace, replace क्या है, देखिए, आगला ढूंडना है, find next क्लिक करना है, f3, ठीक ना, f3 यहां पड़ी था, आगला ढूंडेगा आपको, पीछे का करना है, तो replace, f3, पीछे का ढूंड देगा, ठीक ना, notepad में replace का shortcut की क्या हो आपको, एक कर देंगे, तो जैसे replace करेंगे, तो एक लेटर चेले, जैसे all पर click करेंगे, देखिए, आपको सभी चीज़ हो गया, total, replace पर click करेंगे, तो यह गो letter होगा, और replace all पर click करेंगे, तो आपको क्या होगा, पूरा है, आपको, जहा जहाँ, ओ था, वहाँ आपड़ी यह कर दिया अब आपको ठीक करना चाहते हैं तो यह प्रेस किजिए और यहां पर प्रेस किजिए अगर यह को चेंज करना चाहते है तो next find next किजिए और all पर क्लिक किजिए तो अब आते हैं दिकना गोटू मतलब क्या होता है जाना जैसे आपका e-line में e-line में e-line में कहांपर आप जाना चाहते हैं तो go to को उप्योग करेंगे यहां पर आएंगे और go to पे क्लिक करके एक लाएंच, दू लाएंच, ती लाएंच में आप जा सकते हैं नोड़न में नोड़न में गौट में गयाता है फिसे करेंगे इसको डिलिर कर सकते हैं स्कनिकर कर सकते हैं मैं सब्सक्राइब करेंगे शाच इसके काम कर सकते हैं, notepad में date and time का circuit की क्या होता है, तो यहाँ पर उपर click किजेगा और यहाँ पर f5 press किजेगा तो यहाँ पर date and time आपको लग जाएगा, notepad में font का option किस menu में होते है, font मतलब इसका लिखावट change करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आता है format में, format में font है, इस concern क्या हो जाएगा, font में font का option होता है, ठीक है नव इस concern हो जाएगा format, यहाँ भी format ऐसे लिख देता है, इसे क्या कर सकते इसको भी देख लिए इस पर किलिक किजिएगा आपको कैसा लेटर चाहिए ऐसा बोल्ड और बड़ा चाहिए इस पर किलिक किजिएगा तो बड़ा छोटा आप खुद कर सकते हैं नोटपैड में जूम आउट और जूम इन को अप्शन किस मेनु में होते हैं तो आपको किस मेनु में होते हैं तो भी मेनु में होते हैं यहां से देखे जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं यहां पर आपने अंसर क्या जाएगा भी में होते हैं ठीक है दोस्तों और नोटप तो नोटपेड में जूम और जूम आउट का option किस menu में होते हैं, तो वीव में होते हैं, लेकि जूम और जूम आउट का option किस menu में होते हैं, तो ये भी आपको वीव में होते हैं, दोनों question आपको वीव में होगा, ठीक है दोस्तों, तो इस तरह सारे option के click करेंगे, और इसको मै पैट के लिए और answer question मैंने दोनों आपको बता दिया तो I hope दोस्तों वी वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो like किजिए share किजिए मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए bye